हल्द्वानी से एक भीषण सड़क हादसे की खबर सामने आ रही है, जहां हल्द्वानी रामपुर रोड पर शहर से लगभग दो किलोमीटर दूर रविवार देर रात दो कारों की आमने सामने टक्कर हो गई। बताया जा रहा है कि इस हादसे में एक कार में सवार बुजुर्ग की मौत हो गई, जबकि साथ बैठी पत्नी गंभीर रूप से घायल हो गई है। वहीं दूसरी कार में सवार युवक भी घायल हो गया तो वहीं घटना के बाद घायलों को सुशीला तिवारी अस्पताल में भर्ती कराया गया है। मिली जानकारी के अनुसार एक कार में सवार बुजुर्ग पति पत्नी बिजनौर यूपी से हल्द्वानी आ रहे थे। इस दौरान रामपुर रोड पर दो कारों की आमने सामने टक्कर हो गई और टक्कर के बाद एक कार बारिश से गीली सड़क पर फिसलती हुई नीचे की ओर चली गई तो वहीं कार में बैठे हल्द्वानी के जयपाल और उनकी पत्नी रश्मि रानी गंभीर रूप से घायल हो गए। बताया जा रहा है कि दूसरी कार में सवार घायल युवक की शिनाख्त गिल फार्म हल्द्वानी निवासी 35 साल के दीपक के रूप में हुई है। इसी के साथ ही आपको बता दें कि एसटीएच में इलाज के दौरान देर रात गंभीर घायल जयपाल की मौत हो गई, जबकि उनकी पत्नी रश्मि रानी की हालत गंभीर बनी हुई है।